हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने चैनल Sj hindi recipe में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, ये हमने तैयारी कर रखी है सब्जियाँ थोड़ी सी काट के, क्योंकि आज कोई ऐसी कोई सब्जी नहीं थी, लेकिन आज सब्जी ऐसी बनाऊँगी एकदम अनोखी सब्जी। तो जो सब्जी हमारे पास पड़ी थी वो हमने ले लिया है। टमाटर दो थे तो मैंने दो टमाटर का एक टमाटर मैंने काट लिया है और दो प्याज छोटे छोटे काट लिए, अदरक टुकड़ा ले लिया है और हरी मिर्ची चार ले ली और चार पांच कलियाँ लहसुन की। तो इनको अब हम ग्राइंड कर लेंगे, पीस लेंगे महीन सा। तो अभी इनको पीसने के लिए रखते हैं और अभी थोड़ी सी सब्जियाँ जो बची हैं, दो प्याज और एक टमाटर, इनको भी हम काट लेंगे। प्याज को काट लेंगे पहले। तो इस तरह से हमें थोड़ा बहुत बारीक नहीं और थोड़ा मोटे टुकड़ों में हमें प्याज काटना है और मोटे टुकड़ों में ही हमें टमाटर को भी काटना है। तो इस तरह से हम चार चार पीस कर लेंगे टमाटर में और ये भी काट के हम रख लेंगे, बाकी मसाले हम पीस लेंगे। तो ये हमारे जो प्याज टमाटर था सारे हमने एक साथ पीस लिए हैं। प्याज टमाटर अदरक लहसुन सब कुछ हमने एक साथ पीस लिया। तो ये हमारी तैयारी हो गई। और अनोखी ये है कि आज मैं बनाने जा रही हूँ दाल मोठ की सब्ज़ी। जो मोटे सेव होते हैं ना, जो ये वाली दाल मोठ होती है ना, उसी की मन कर गया आज ये बनाने, क्योंकि ये अक्सर मैं बनाती हूँ, सभी को बहुत पसंद आती है। लेकिन आज जब कोई सब्ज़ी नहीं थी तो फिर ध्यान आया कि चलो ये सब्ज़ी तो है ही, तो दाल मोठ की सब्ज़ी बनाते हैं जो सभी को बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी, बहुत टेस्टी बनती और झट से बन के तैयार हो जाती बहुत जल्दी। तो इसके लिए हमने लिया है एक पैन और गैस हमने ऑन कर दी। डालेंगे इसमें हम सरसों का तेल और थोड़े से खड़े मसाले, दो लौंग डाल दी, थोड़ा सा टुकड़ा दालचीनी का और एक छोटी इलायची बस खड़ी ये डाल दी और साथ में डाल दिया है जीरा हींग। जीरा हींग का तड़का लगाएंगे और जो हमने ये पेस्ट टमाटर और प्याज का रखा था इसको डाल देंगे। तो सबसे पहले प्याज जो काटा है उसको बाद में डालेंगे, इसी को पहले हम भून लेंगे टमाटर को। तो है ना थोड़ी सी अनोखी और थोड़ा सा अलग तरीके से बनती, थोड़ा जब डिफरेंट बनती है अच्छी भी लगती है। तो ये जो है टमाटर थोड़ा सा गलने लगे थे, अच्छे से मसाले पक रहे थे, तो अब हम डाल देंगे इसमें जो प्याज हमने काट के रखा है ना वो डाल देंगे। अगर इसमें थोड़ा और बड़े प्याज काट के डालना चाहो तो वो भी बड़े पीस में भी डाल सकते हो। जब तक प्याज हमारे थोड़ा सा नरम होते हैं इतनी देर में हम मसाले तैयार कर लेंगे। तो हल्दी लिया है, धनिया पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्च, लाल मिर्च पाउडर तीखा वाला, और साथ में हमने लिया है गरम मसाला और थोड़ा सा पानी डाल के इसको घोल लेंगे। इस तरह से मसाले हम तैयार कर लेंगे। तो वैसे भी दाल मोठ क्योंकि इतनी चटपटी होती है तो बहुत ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं होती है। और अभी हम देख लेते हैं, टमाटर हमारे थोड़े से गल गए हैं। टमाटर और जो प्याज हमने खड़े डाले थे ना, वो जो बड़े टुकड़ों में, वो भी थोड़ा सा नरम हो गए हैं। लेकिन हमें बहुत ज़्यादा इसकी ग्रेवी नहीं बनानी है तो इसलिए अब हम डालेंगे मसाले। तो ये मसाले डाल देंगे और भूनेंगे इनको। फ्रेंड्स, ये बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाती है, इतनी जल्दी बन जाती, पाँच छः मिनट में ये सब्ज़ी हमारी बनके तैयार हो जाती है और स्वादिष्ट इतनी होती है और सबसे अनोखी होती है, सबसे अलग होती है, हर सब्ज़ी से अलग एकदम इसका टेस्ट होता है। एक बार इसको ट्राई ज़रूर करना, बनाना, फिर बताना कि कैसी बनी है। अब हम डाल देंगे नमक, तो नमक स्वाद अनुसार डालेंगे क्योंकि नमकीन में पहले से भी होता है नमक, तो पहले से ही थोड़ी सी चटपटी सी दाल मोठ पहले से होती है, तो इसीलिए ये इतनी चटपटी सब्ज़ी इतनी बढ़िया सी बनती है कि इसको पराठे, रोटी, चावल किसी के साथ भी खा लो, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये देखो एकदम कलर इतना बढ़िया निखर के आया है और हमारे मसाले हो गए हैं तैयार, पक गए हैं मसाले अच्छे से। अब हम इनमें डाल देंगे टमाटर। तो टमाटर थोड़ा सा ये जो ना खड़े वाले हैं ना, इनको हमें बहुत गलाना नहीं है, इसीलिए हमने इस टाइम पे डाला है। अगर इसको और थोड़ा लेट में डालो तो भी सही रहेगा पानी डालने के बाद। अब हम थोड़ा सा ग्रेवी के लिए पानी डाल देंगे, बहुत थोड़ी ग्रेवी बनाएंगे, बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं इसमें लगती है। और थोड़ा पानी है इसलिए जो सेव हमारे होते हैं ना, वो पहले से ही सोख लेते हैं। तो ये मोटे वाले सेव की सब्ज़ी है जो नमकीन थी और उसमें मूंगफली के दाने और गांठे सब कुछ पड़ा हुआ था, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो अभी हम देख लेते हैं, उबाल एक पानी में आ गया है और अब हम डालेंगे कसूरी मेथी थोड़ी सी। कसूरी मेथी का फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो ये सब्ज़ी इतनी बढ़िया बनी है कि क्या कहने। और अब हम डाल देंगे ये दाल मोठ जो है ना सेव वाली, इसको भी डाल देंगे। और बस इसको उलट पलट के थोड़ा सा हम बस दो चार सेकंड के लिए इसको हम ढकेंगे, क्योंकि बहुत जल्दी ये गल जाते हैं, सेव गल जाते हैं इतनी जल्दी, तो इनको हमें पकाना नहीं है। तो फ्रेंड्स, ये हमारी आज की रेसिपी सेव वाली एकदम अनोखी सी रेसिपी हमारी आज तैयार हो गई है, बहुत जल्दी और झटपट बनने वाली है। जब भी कोई सब्ज़ी ना हो या कभी कुछ अलग सब्जियों में खाने का मन हो तो इस तरह की ये ट्राई सब्ज़ी कर सकते हो। किसी भी दाल मोठ से इस तरह से सब्ज़ी बना सकते हो। जो दाल मोठ वैसे भी चटपटी होती तो इसका जो फ्लेवर होता है, स्वाद होता है, वो बहुत ज़्यादा अच्छा बन आता है। तो चलो भाई, हमारी सब्ज़ी हो गई है तैयार और सर्वे के लिए निकाल लेते हैं और मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you, bye.